नमस्कार, आपका स्वागत है अपने प्यारे देश में, जहां हम कीलों से स्वागत कर रहे हैं देश के अन्नदाता का। इस समय जो हाल लोकतंत्र का है, जिस तरह से देश को सजाया जा रहा है, संवारा जा रहा है, प्रतिरोध को तोड़ने रोकने की कोशिश हो रही है, वह शायद बेमिसाल है और इसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी पूरी टीम को निश्चित तौर पर बधाई दी जानी चाहिए। आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज खबर कार्यक्रम और मैं भाषा आज ले चलूँगी आपको कुछ ऐसी जगहों पे जहां पर देश के जलते हुए सवालों पर परेशान नागरिक सड़कों पर उतरे हुए हैं। आइए सबसे पहले बात करते हैं किसानों की। इन किसानों के पक्ष में देशी में नहीं, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लोग उतरे हुए हैं और जो लोग स्वागत कर रहे हैं इन किसान प्रदर्शनों का, आंदोलन का, बोल रहे हैं कि इन पर बात क्यों नहीं होनी चाहिए, उन पर भी ट्रोल आर्मी बहुत ही मेहरबान है, फूल बरसा रही है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल कि देश के किसानों के दर्द ने एक ग्लोबल फिनोमिना बनाया है, चाहे वह अमेरिका की मशहूर गायिका हों रिहाना, ग्रेटा थनबर्ग जो पर्यावरण एक्टिविस्ट हैं, बहुत ही नौजवान, जिन्होंने ट्रंप सहित तमाम सत्ताधारियों को चुनौती दी थी, वह, या फिर लिली सिंह जो यूट्यूबर हैं, मीना हैरिस या जे सिंह, ये सारे लोग एक ही स्वर में एक ही बात कर रहे हैं कि जब किसान आंदोलन कर रहे हैं तो इन पर बात क्यों ना हो। और इनका बहुत सीधा सा सवाल इस समय देश की सरकार के साथ है, इस सरकार के समर्थन में खड़े बड़े हिस्से वाले मीडिया के साथ है और साथ ही साथ उन लोगों से है जो इन किसानों को अलग-अलग नामों से नवाज रहे हैं। ठीक ऐसे ही समय यह भी दिखाई दे रहा है कि पत्रकारों को सीधे-सीधे निशाने पे लिया जा रहा है। आज तो हैरानी की बात है कि सिंघू बॉर्डर हो, टीकरी बॉर्डर हो, गाजीपुर हो, कहीं पर भी पत्रकारों को रिपोर्टिंग के लिए घुसने पर पाबंदी लगाई जा रही है। बहुत ही मुश्किल से कीलों को फलांग कर वे जा रहे हैं। सवाल है, इतना डर क्यों? ऐसा क्या होने जा रहा है? किसान जो 26 नवंबर से इन सीमा बॉर्डर्स पर बैठे हुए हैं, वे ऐसा क्या कर रहे हैं जिसे दिखाने से यह सरकार डर रही है? पहली बार शायद हुआ होगा कि पांच-पांच राज्य सरकारें वरिष्ठ पत्रकारों पर राष्ट्रद्रोह सहित गंभीर क्रिमिनल केसेस लगा रही हैं। आखिर क्यों? क्या ऐसा हो रहा है? क्या ऐसा छुपाने की साजिश है? क्या ऐसा डराने की साजिश मोदी सरकार कर रही है? आइए आपको ले चलते हैं आज क्या हुआ देश की राजधानी के केंद्र में मंडी हाउस पे। मंडी हाउस पे आज तमाम संगठनों ने ऐलान किया था कि वे किसानों के समर्थन में प्रदर्शन करेंगे। यहाँ पर प्रदर्शन बहुत आम बात है, बहुत सहजता से प्रदर्शन होते रहे हैं, लेकिन आज यहाँ जिस तरह से हर गली मोड़ पर पुलिस तैनात थी, लोगों को जाने से रोक रही थी, उससे लग रहा था कि किसी भी तरह के विरोधी स्वर को सुनने के लिए सरकार तैयार नहीं है। किसान आंदोलन के पक्ष में तीनों कानूनों को रद्द कराने के लिए आज दिल्ली में मंडी हाउस से जंतर मंतर तक तमाम संगठनों ने मिलकर एक प्रदर्शन का कॉल दिया था। दिल्ली पुलिस ने प्रदर्शन तो नहीं होने दिया, शुरू में गिरफ्तारी की भी धमकी दी थी जो कि अभी बनी हुई है, लेकिन बड़ी संख्या में यहाँ लोग उतरे और उनका कहना है कि दिल्ली में उनका भी हक है। इतने लंबे समय से इस रूट पे प्रदर्शन होते रहे हैं, बहुत ही शांतिपूर्ण रूट है, लेकिन अभी तक किसानों की मांगों को एक तरफ सरकार नहीं सुन रही और दूसरी तरफ किसानों के पक्ष में उतरे तमाम संगठनों की मांगों को भी अनदेखा किया जा रहा है। शबनम, आज जो यहाँ पे प्रोटेस्ट था उसका क्या मकसद था और आखिर क्यों नहीं हो पा रहा?
प्रोटेस्ट तो हो पा रहा है, मार्च निकालनी थी वो नहीं निकालने दी गई। मकसद यही है कि दिल्ली के नागरिक आज सड़कों पे उतरे हैं किसानों के साथ, किसानों के आंदोलन के साथ, उनकी मांगों के साथ, और ये डिमांड कर रहे हैं कि तीनों काले कानून वापस लिए जाएं, एमएसपी पे कानून बनाया जाए, और जो 122 के किसान जो अरेस्ट किया हुआ है इनको, जो जेल में है, उनको रिहा किया जाए। उसके साथ साथ जिन जर्नलिस्ट के ऊपर झूठी एफआईआर लॉन्च की गई है उनको क्वैश किया जाए। ये हमारी सारी डिमांड।
तकरीबन कितने संगठन साथ आए हैं?
आज तकरीबन 15 संगठन साथ हैं।
हम जन धन मन तीनों तरीके से किसानों के साथ हैं और अपने लेखन से जो है हमारे तमाम कवि, कथाकार, उपन्यासकार, आलोचक जो है वो बराबर लिख रहे हैं किसानों के समर्थन में, अखबारों में, पत्रिकाओं में, सोशल मीडिया पर। और सोशल मीडिया पे मुझे लगता है जितना अधिक इतनी अच्छी कविताएं किसानों पर आई हैं, किसानों के उसमें, कि मुझे अन्य भारतीय भाषाओं में तो लिख ही रहे हैं और हिंदी में तो बहुत ही ज़्यादा लिखी जा रही हैं, यहाँ तक कि जनबोलियों में भी बहुत ज़्यादा कविताएं लिखी जा रही हैं। और इस सबसे एक ऐसा माहौल बन गया है, सरकार विरोधी माहौल, मोदी विरोधी माहौल, कि इसमें हमें लगता है कि जो एक ज़माने में आज़ादी के आंदोलन में जिस तरह साहित्य ने अपनी भूमिका निभाई थी, वही भूमिका इस समय किसान आंदोलन में साहित्य निभा रहा है, क्योंकि जनता की संवेदना को बदलने में, जनता की वैचारिक प्रतिबद्धता को बदलने में आज साहित्य काम आ रहा है।
इस आंदोलन को गति देने के लिए ज़रूरी है कि लेखक, कलाकार, सारे लोग इसमें एकजुट हों और सामान्य नागरिकों से भी अपील है कि वह ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आंदोलन में शिरकत करें, जाएं, समर्थन करें। और जो भ्रम की स्थिति मोदी सरकार ने पिछले दिनों पैदा की कि ये देशद्रोहियों का आंदोलन है, तो इसको तोड़ने के लिए ज़रूरी है कि हम बताएं कि किसान मजदूर कितने देश प्रेमी हैं और उनके ही बेटे जाके सीमा पर लड़ रहे हैं जवान के रूप में।
ये तो रूट बहुत कॉमन रहा है प्रदर्शन का, फिर यहाँ से निकलने में क्या दिक्कत? पुलिस ने आपको क्या बताया, आपने बात की पुलिस से?
देखिए, ये इस रूट पे तो सैकड़ों रैलीज निकाली गई हैं। मंडी हाउस से जंतर मंतर यही रूट है जो अलाउड होता है। लेकिन एक तो ये कि प्रतिरोध की आवाज़ों से डरते हैं जो यहाँ नहीं है, इनके जो बॉस हैं अमित शाह, जो गृह मंत्रालय है, वो प्रतिरोध की आवाज़ों से डरता है। इसलिए उनकी कोशिश होती है कि कोई भी आवाज़ जो हो उसको दबा दिया जाए। बेवकूफ़ हैं, क्योंकि इस तरह से आवाज़ें दबाने से दबती नहीं और बुलंद होती जाती हैं जो हो रही हैं। तो यहाँ मैंने जो डीसीपी थे उनसे मैंने कहा कि भई आपने क्यों इसको रोक दिया, तो बोले पार्लियामेंट सेशन चल रहा है। तो मैंने कहा फिर तो और भी कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि क्रिमिनल तो सारे अंदर हैं, हम तो बाहर हैं, हम तो सारे पीसफुल लोग हैं, हमसे क्या डर है।
आप बताएं नवकिरण की क्या स्थिति है टीकरी में, आप इतने समय से हैं, आप यहाँ पहुँची हैं, लगातार खबरें आ रही हैं वहाँ से किस तरह से बैरिकेडिंग हो गई है, बड़ी बड़ी कीलें दिखाई दे रही हैं, कैसे आप यहाँ पहुँची?
जी, बेसिकली हम तो आज मेट्रो से निकल के आए हैं। दो दिन इन्होंने मेट्रो भी बंद रखा। कहीं ना कहीं ये हो रहा है कि एक तो दिल्ली से पूरे आंदोलन को आइसोलेट करने की कोशिश की जा रही है और दूसरा ये है कि जितनी भी आसपास में गलियां थी उन सबको खोद दिया गया है, जिससे हम समझते हैं कि लोकलाइट्स को बहुत दिक्कत होगा। क्योंकि प्रोटेस्टर प्रोटेस्ट के अंदर हम एक चीज़ का शुरू से ध्यान रखने की कोशिश कर रहे थे कि जो लोकल लोग हैं उन लोगों को कोई दिक्कत ना हो, उन लोगों को आने जाने में दिक्कत ना हो। लेकिन अब सरकार सड़कें खोद खोद के, गलियां खोद खोद के उनके आने जाने में दिक्कत कर रही है। सड़क के बीच में कील खोद दिए गए हैं, जिसकी बाद से वो एम्बुलेंस को भी वहाँ से निकलने नहीं देना चाह रहे। और मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं लोकलाइट्स को दुखी करके उनको प्रोटेस्टर्स के अगेंस्ट खड़े करने का इनका चाल है।
मतलब कि स्थानीय लोग जो है प्रोटेस्ट के अगेंस्ट चले जाएं।
जी जी, इनका कोशिश वही है। ऑल्दो अभी तक ये उसमें सक्सेसफुल नहीं रहे हैं। परसों ही टिकरी की मेन स्टेज पे बहादुरगढ़ की आम जनता एक ग्रुप के तौर पे वो लोग आए, उनमें से एक यंग लड़की ने वहाँ पे भाषण भी दिया। उसने बोला कि हम बहादुरगढ़ के वासी आप लोगों के साथ हैं, आंदोलन के साथ हैं, लेकिन ये सरकार हमें लगातार आपके अगेंस्ट करने की कोशिश कर रही है, जो कि हम इनकी हरकतों से भी देख रहे हैं।
ठीक इसी दौरान देश में चर्चा है बजट के ऊपर। बजट ने न सिर्फ किसानों को ठगा है, क्योंकि किसानों को कुछ नहीं मिला। जो किसान संघर्ष कर रहे हैं उनके पक्ष में लोगों को लग रहा था कि देश का बजट उनके लिए कुछ राहत लेकर आएगा। सवाल सिर्फ किसानों का ही नहीं है, यहाँ पर बजट पर जो लोग चर्चा कर रहे हैं वह बता रहे हैं कि किसी भी वंचित समुदाय को जो उनका हक था वह नहीं मिला। दलितों, आदिवासियों को जितना हक मिलना चाहिए था वह नहीं मिला। इस समय आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा कि दलितों और आदिवासियों को नीति आयोग के दिशा निर्देश के अनुसार जितना मिलना चाहिए था उससे कितना कम मिला। एक एक सात करोड़ से भी अधिक राशि जो उनके हक की थी वह उनसे छीन ली गई। और सबसे बड़ा सवाल, कोरोना काल में इस देश के गरीबों ने जो झेला, देश की महिलाओं ने जो झेला, उसके बाद बहुत बड़े पैमाने पर सिविल सोसाइटी को यह लग रहा था कि उनके लिए कुछ होना चाहिए, उनकी जो मौजूदा योजनाएं हैं उनका आवंटन बढ़ना चाहिए। लेकिन हम देखते हैं कि उनके मद में भी पैसा ज़बरदस्त काटा गया है। 25 से 33 फीसदी की कटौती हुई है मिड डे मील, आंगनबाड़ी, तमाम बहुत ज़रूरी सुविधाओं को मुहैया कराने वाली योजनाओं में। और इसलिए हम पहुंचे महिला प्रेस क्लब, जहां पर राइट टू फूड ने आज एक संवाददाता सम्मेलन किया, जिसे देश के वरिष्ठ अर्थशास्त्री ज्यां द्रेज ने संबोधित किया।
This year's budget reflects the central government, the central government's denial of the livelihood crisis that continues to devastate the informal sector in India. According to one of the surveys that Deepa referred to, a survey by uh, Azim Premji University, which has just been released, informal sector workers today are still earning only about half of what they were earning before the lockdown. This is the situation today. And by the way, for many of them, the lockdown continues in one form or another. The trains are still not running, except the uh, fast uh, speed train for the middle class, but the passenger trains are not running. The schools are closed, the Anganwadis are closed, the jails are not accessible for visits, the courts, at least the district courts are running at half capacity. So all kinds of services and facilities are still not functional, and that affects huge sectors of the economy and the livelihood of these workers. This situation called for bold measures that serve the dual purpose of putting money in people's hands and stimulating the economy. And very few measures of that kind can be found in the budget.
यहाँ हमने बात करने की कोशिश की ज्यां द्रेज से भी NewsClick के लिए और जानना चाहा कि आखिर क्या सरकार के पास पैसा नहीं था, क्या कारण था कि मोदी सरकार ने 2014 की तुलना में भी कम खर्च किया देश की बेहद ज़रूरी गरीब को कुछ राहत देने वाली योजनाओं पर।
The findings, or rather the partial findings of the fifth National Fam- Family Health Survey were officially released a few weeks ago, and they show a stagnation in child nutrition indicators in the last five years until just before the lockdown when the survey was done. And then, of course, this year with the lockdown and the crisis that followed, a great increase in food insecurity. So this was a time when it was very important to make much bigger efforts in the field of child nutrition and uh, maternal care. And instead of that, we are seeing cuts across the board. If you look at the overall budget of the Women and Child Development Depart- uh, Ministry, it was 30,000 crores in the last budget, and this year it's barely 24,000 crores. So it's a cut of almost 20%. This is really quite extraordinary.
महिलाओं और बच्चों के लिए जो बजट था उसमें
20% कम कर दिया in money terms. So in real terms, it would be even bigger cuts. Uh, there have also been cuts specifically for ICDS, जिसको आंगनबाड़ी प्रोग्राम बोलते हैं, जो uh, छोटे बच्चों के लिए um, सबसे uh, महत्वपूर्ण प्रोग्राम है। It's the foundation of any kind of service or care for children under six. It's like the schools for the children in the age group of six to 14 years. It's the institutional basis of all the child nutrition, health, and preschool education and vaccination programs and everything. So it's very important to consolidate that critical institutional foundation of childcare. And instead of that, we find that the budget has been cut.
दिखाई बहुत साफ दे रहा है कि देश को अलग-अलग हिस्सों में बांटने की कोशिश बहुत तेज़ हो रही है, लेकिन वहीं देश को जोड़ने वाली ताकतें भी कम नहीं हैं। एक के दुख दर्द के लिए दूसरा हिस्सा भी साथ खड़ा होता लगातार दिखाई दे रहा है। देश की पुलिस एक तरफ गड्ढे खोद रही है, कीले सजा रही है, इंटरनेट बंद कर रही है, फ़ोन और बेसिक सुविधाएं बंद कर रही है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ संघर्षरत किसानों को बुनियादी सुविधाएं मुहैया कराने के लिए देश के नागरिक लामबंद हैं। पंचायतें हो रही हैं, महापंचायतें हो रही हैं और सब एक स्वर में मोदी सरकार से मांग कर रही हैं कि हमने ही तुम्हें चुना है, तुम्हें हमारी बात सुननी होगी। यह जो माहौल है यह निश्चित तौर पर बहुत कठिन दौर की तो संकेत दे ही रहा है, लेकिन साथ ही साथ यह बता रहा है कि देश को बचाने के लिए देश का आम नागरिक लामबंद हो रहा है, खड़ा है, मांग कर रहा है, चाहे वो केंद्रीय बजट से मांग कर रहा हो अपने हिस्से का, या फिर मांग कर रहा हो कि जो उसका हक है, जो राइट टू डिसेंट है, वह कितना ज़रूरी और बुनियादी है और वह इसे छोड़ने नहीं जा रहा। शुक्रिया।